पूला बोला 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 जात दिए चार धरा देहीं दूई धरा कहीं के लिया थौलया नाहीं चला हटा तो सालोगे मोधी सरकार में आपको कुछ भी दिखा कोई भी ऐसकाम दिखेंगे नमस्कार में रिद्धियादव भारत की खास प्रोग्राम यादव चौपाल 2024 में एक पर फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है हम जहां पर अभी खड़े हैं वो लोगसभाद फूलपूर का बीरापूर गाउं है जो की एक यादवों का गड़ माना जाता है तो चलिए कि यादवों से मिलते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि क्या लोगसभाद चुनाव को लेकर यादवों की जो अपनी राय है वो अखलेश यादव से हट चुकी है क्या मोधी के साथ आचुके हैं सभी आदव आईए यहां के लोगों से बात करते हैं उनकी नीजी समस्या किते हैं चुना होने वाले समें कि सरकार बने की साथ में या अखिलेश चाहते हैं। झाल की ढहा हुआ कि बलंगे वी कि सरकार चलिए हमने यहां की ओरतों से बात की तो इनका यह कहना है कि इन्हें अभी जो हमारी मौजूदा सरकार रही इससे आसंटुस्त नजर आ रही है तो इनके मुताबिक जो गद्बंधन की सरकार है जिसमें अलाइन से यह उन्हें एक बास सत्ता में लाना चाहती हैं साथिम और को से भी जुड़ेंगे जानेंगे कि उनकी अपनी लोग सबाद चुनाओं को लेकर क्या रहा है क्या लगता है आपको कि लोग सबाद चुनाओं आ रहे उसमें मोदी दुबारे से वापस आएंगे उनके कामों को देखे आपको लगते हैं का बॉली बतावा नहीं मिला कि लिए ठोले नहीं चला हटा है अवास की बात की ती मोदी जी ने घर देने की वह यहां आपको लगता है गाह में मिला है किसी को क्या लगते है किसकी सरकार आएगी तो आपी सबी समस्यां का समध्धान हो जाएगा अपको क्या लगते हैं कि यह आवास की बात की ती मोदी सरकार में उई थी बच्चों को रोजगार की बात हुए आप पूर लगते कि को ऐसे कोई काम हुए आप लोगों ने फॉर्म डाले थे कुछ नाहीं मिला गुछ नहीं अई कि सरकार रहेगी तो आप लोगो की समस्यां का समधान हो लगताब को लगताक्ली ना कलो कौनों बात तो यहां पर हमारे साथ कुछ लोग मौजूद है गाउं के चली इन से बात करते हैं जानते हैं कि लोग सबस्ट चुनाओं को लेकर इनकी अपनी क्या राहे कि लोग से बात करने की कोशिश की तो उनका कहना है कि वो मोदी के समर्थन में पहले थे बटे पी उनके विचार बदने लगे लगते हैं आप उनकी बात से सहमत है या आपके अपनी अलग राय नहीं है तो किन मुद्धों को लेकर आपको जो विचार है वो बदल रहे हैं कि जब संसद विधायक यहां आते ही नहीं कभी कोई सुनवाई नहीं करते हम गरीम मन के कहां जाएंगे को यह जो ना भी पास पहुंचने पारें तो आपकी अखिलेश को सभी बोल रहे हैं तो आपको लगते हैं अगर अखिलेश या अगर इंडिया गड़ बंधन जो है आ अगर हटेने आद तक यहां कोई भी नहीं पाए हम लोग तक क्या करें विकास नहीं पाए इसलिए हम लोग अखिलेश की अपकी रहेंगे यहां के लोगों को कहना है कि मोधी सरकार में उनके गाउं में उन्हें बिलकुल भी विकास की चीजे नजर नहीं आई आई और युवाओं के नोकरी मिली अब यह मोधी सरकार में रोजगार भी चिन उठाए कुछ भी नहीं मिला हम लोगों को ना कहीं का रोजगार सब इदर उदर बटा करें हैं तो आपको क्या लगता है कि अगर सत्ता परिवरतन होता है तो युवाओं की नोकरी पे फोकस होगा आपको यह बोला गया है कि आपका कानेक्शन हो गया वह तक अभी तक आपको सिलेंडर प्रोवाइड नहीं करवाया गया है हमको सिलेंडर नहीं मिला चलिए हम और लोगों से भी जानने की कोशिश करते हैं क्या आपके साथ भी यही समझ्या है आपको सिलेंडर मिला है हाई माहिला के लिए कि गई हैं सरकार तो बोलती कि उन्होंने विद्वाओं के लिए भी बहुत काम किया है गाओं में राशन प पाया तो क्या लगता है सत्ता परिवर्तन होना चाहिए अखिलेश यादव की और इंडिया गट बंधन आना चीए मोधी सरकार नहीं और कौन कौन सी समझा है आप मोधी जी परिवर्तन होता है तो यहां पर जो नीजी समस्या है गाओं के अपनी उनकों लेकर सुधार होगे अगर अखलेज की सरकार आएगी तो यहां परिवर्तन नहीं आएगा। गाओं के पूरे गाओं के रुज्वान की बात के तो आपको किस तरफ मुर्तावत दिख रहे हैं। तो हमारे गाउं को मुद्दे नजर रखते हुए अखलेस की तरफ सरकार आपको मुलायम सिंग बोलते हैं गाउ में तो क्या लगता है मुलायम सिंग जी कि यहां पर सत्ता पड़िवर्तन होगा या दुबारा से मोधी सरकार बने है वह से मोधी सरकार अभी बिफल रही है यहां पर हमारे गाउं की साफ है क्योंकि यहां पी योजनाय आई लेकिन किसी को मिली है कुछी योजनाय जैसे सोचाले हुआ तो सब को बराबा सुचारू रूस नहीं मिला हर जगा किसी का हुआ पास जैसे गाउं में 60 घर में 40 लोगे तो मैं आपसे जाना चाहूंगी कि ऐसी नौकरी ओं को लेके मोधी सरकार ने बोला है कि वह हर साल 2 करोड लोगों को 2 करोड युवाओं को नौकरी देगी कि आपको लगता है उस बात से सहमत है नहीं कि मैं अभी चुकी 5-6 5 साल से कोई भरतिया नहीं हो रहे थी कुछ सुरू हुई है जैसे कि पुलिस वाला हुआ यह साथ हजार वाला हुआ है ठीक है यह सब निकाली गई है लेकिन अभी क्या है फिलाहाल होगा की नहीं होगा समय बताएगा आपको क्या लगता है अगामी लोग सभा चुनाव में किसकी सरकार आईगी अखलेश भाई क मोदी नहीं है मोदी नहीं है कौन सी वजह है जिसकी वजह हम बहुत दूर से गुजरास पाइदा रही हम नहीं का की नाम क्या आपको किसकी जरगार रहेगी अब यह मोदी तो जियाए पर ही है और अखले असाइज नहीं को नौ साल होगे मोदी सरकार में आपको कुछ भी दिखा कोई भी ऐस काम भी कुछ नाएदे हैं यहां की लोगों से हमने बात की यहां की लोग जो मौजूदा सरकार है उससे काफी आस अंतुस्ट नजर आ रह हम आगे और भी लोगों से जुड़ेंगे तब तक लिए बने दिये कैमरा मैं मिरास खन के साथ रिदी आदव